नमस्कार दोस्तों, डेट है आज की 4 October 2022 और स्वागत है आपका Editorial Discussion में। चार इश्यूज आज हम डिस्कस करेंगे, तीन The Hindu के और एक इंडियन एक्सप्रेस का। सबसे पहले आर्टिकल डिस्कस करेंगे, Rupee की वैल्यू डॉलर के मुकाबले में कम हो रही है, what next, क्या सर, स्टेप सरकार के द्वारा उठाए जाएं। डी सुब्बाराव पहले आरबीआई के गवर्नर थे, उनके द्वारा ये आर्टिकल लिखा गया है, तो इकोनॉमी का आर्टिकल है, डिस्कस करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे इंडियन एक्सप्रेस का, Agrochemicals के ओवरयूज से संबंधित। नेक्स्ट आर्टिकल, ये छोटा सा आर्टिकल है Jal Jeevan Mission के इंप्लीमेंटेशन से संबंधित, दो तीन पॉइंट्स निकलते हैं तो इसको डिस्कस करेंगे। Mediation Bill 2021 से संबंधित आर्टिकल है जो टेक्स्ट कंटेक्स्ट में आया है। देखो, Mediation Bill 2021 से संबंधित इशू जो है नया नहीं है, बिल पिछले साल पार्लियामेंट में प्रेजेंट किया गया था और बाद में ये बिल पार्लियामेंट्री कमेटी को भेजा गया और पार्लियामेंट्री कमेटी ने अपनी रिपोर्ट सबमिट की थी कुछ समय पहले, तो उसके बाद अब इन्होंने ये आर्टिकल लिखा है क्योंकि आने वाले पार्लियामेंट्री सेशन में इस बिल को पास किया जा सकता है। तो इशू नया नहीं है, हमने पहले भी डिस्कस किया था, तो काइंड ऑफ रिवीजन होगा ये आर्टिकल। तो चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल में हम डिस्कस करेंगे, चूंकि देखो डॉलर के मुकाबले में Rupee की वैल्यू कम हो रही है, तो ऐसी सिचुएशन में सरकार को क्या करना चाहिए, what next. GS paper 3 के इस टॉपिक से आप आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। कंटेस्ट क्या है? कंटेस्ट जाहिर तौर पर Rupee की वैल्यू डॉलर के मुकाबले में काफ़ी कमज़ोर हो गई है। अब देखो Rupee जो है डॉलर के मुकाबले में 80 से ऊपर चला गया है, 80 से ऊपर। तो पहले ना 80 का एक साइकोलॉजिकल बैरियर हुआ करता था कि Rupee डॉलर के मुकाबले में 80 तो नहीं जाएगा, लेकिन अब 80 को क्रॉस कर चुका है Rupee. अब देखो एक चीज आपने पढ़ी होगी, डिमांड एंड सप्लाई का रूल। जिस चीज की डिमांड ज़्यादा होती है, सप्लाई कम होती है, तो उस चीज़ के रेट बढ़ जाते हैं। अभी चूंकि डॉलर के रेट बढ़ रहे हैं तो हमारे देश में ना डॉलर की सप्लाई कम है और डॉलर की डिमांड ज़्यादा है। फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व है हमारे पास 600 बिलियन डॉलर्स के आसपास का, लेकिन पिछले कुछ महीनों में आरबीआई ने Rupee की वैल्यू को कंट्रोल करने के लिए 100 बिलियन डॉलर्स अपने रिजर्व से रिलीज कर दिए ताकि डॉलर की सप्लाई को कंपनसेट किया जा सके, जो डॉलर की डिमांड बढ़ी है सप्लाई बढ़ाई जा सके और Rupee की वैल्यू को स्टेबलाइज किया जा सके। लेकिन देखो इसका इतना फायदा नहीं हुआ है और राइटर अंत में ये बोलते भी हैं फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व ये खत्म हो जाएगा, लेकिन आरबीआई Rupee की वैल्यू को कंट्रोल करने की कोशिश करेगा तो कंट्रोल नहीं कर पाएगा। तो आरबीआई को एक चीज पे फोकस करना चाहिए कि वॉलेटिलिटी को कम करना, मतलब Rupee की वैल्यू डॉलर के मुकाबले में कमजोर होती है तो होने दो, लेकिन एकदम से ना हो, धीरे धीरे करके हो, ताकि हमारे देश में जो इकोनॉमिक सिचुएशन है वो स्टेबल बनी रहे और इन्वेस्टमेंट आती रहे। समझ गए? मतलब फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व का आप इस्तेमाल तो कीजिए, लेकिन इस प्रकार से कीजिए कि स्टेबिलिटी बनी रहे। ऐसा नहीं कि आज Rupee की वैल्यू 80 है, कल 86 हो जाए और तेजी से Rupee की वैल्यू डॉलर के मुकाबले में कम हो जाए, ऐसा नहीं होना चाहिए। इसके बाद राइटर बात करते हैं कि करंट सिचुएशन क्या है। देखो, थोड़ी सी तो इंडिया के लिए राहत की बात है, क्योंकि इंटरनेशनल मार्केट में क्रूड ऑयल के दाम जो पहले 100 डॉलर्स पहुंच गए थे पर बैरल, वो अब 88 डॉलर्स तक आ चुके हैं। तो मतलब क्रूड ऑयल के दाम कम हुए हैं। दूसरा, कैपिटल आउटफ्लो भी स्टेबलाइज हुआ है। मतलब एकदम से यूएसए के इन्वेस्टर्स जो इंडिया की स्टॉक मार्केट से इन्वेस्टमेंट ले जा रहे थे, कैपिटल का आउटफ्लो हो रहा था, इंडिया से बाहर जा रहा था कैपिटल, वो अब स्टेबलाइज हुआ है। तो मतलब Rupee की वैल्यू अब डॉलर के मुकाबले में थोड़ा तो स्टेबलाइज होगी। लेकिन आप मुझे एक बात बताइए, क्वेश्चन का आंसर दीजिए। यूक्रेन वार के कारण इंटरनेशनल मार्केट में क्रूड ऑयल के दाम बढ़े थे, क्या आपको लगता है यूक्रेन वार इतना जल्दी खत्म होने वाला है? इसका आंसर है नो। देखो, आज के समय में ना रशिया की पोजीशन वार में कमजोर हो रही है। कल हमने आर्टिकल डिस्कस किया था कि एक समय में रशिया ने जो एरिया कैप्चर कर लिया था यूक्रेन में, वो एरिया अब रशिया धीरे धीरे खो रहा है यूक्रेन के काउंटर ऑफेंसिव ऑपरेशन के कारण। यानी यूक्रेन ऑपरेशन चला रहा है अपनी खोई जमीन को फिर से वापस हासिल करने के लिए। तो देखो, पुतिन आपको पता है हारते हुए नहीं दिखना चाहेंगे, वो अपने आप को स्ट्रोंग लीडर मानते हैं। डोमेस्टिक जनता को और पूरे वर्ल्ड को इस प्रकार से वो दिखाना चाहेंगे कि रशिया की जीत हुई है। तो पुतिन फिलहाल की सिचुएशन में ना युद्ध को बल्कि एस्केलेट करना चाहेंगे, एस्केलेट मतलब बढ़ाना चाहेंगे। नाटो कंट्रीज को डायरेक्टली वो युद्ध में इन्वॉल्व करना चाहेंगे ताकि वो भी प्रेशर फील करें कि न्यूक्लियर वार स्टार्ट हो सकता है। इसीलिए उन्होंने 3 लाख की फोर्स को मोबिलाइज करने का फैसला लिया है। मतलब ऐसे लोग जिनको प्रायर मिलिट्री एक्सपीरियंस है उनको भी युद्ध के लिए बुलाया गया है। तो मतलब सिचुएशन कभी भी एस्केलेट हो सकती है यूक्रेन वार में। इसका मतलब देखो साफ है, क्रूड ऑयल के दाम तो फिर से बढ़ सकते हैं इंटरनेशनल मार्केट में। और दूसरी चीज देखिए, यूएस के सेंट्रल बैंक ने इंटरेस्ट रेट्स इंक्रीज किए थे, जिस वजह से इंडिया से इन्वेस्टमेंट वापस लेकर लेकर जाने लगे यूएसए के इन्वेस्टर्स। लेकिन देखो, इसकी कोई गारंटी है क्या? आप एक बात बताइए कि यूएसए का सेंट्रल बैंक फिर से इंटरेस्ट रेट्स को नहीं इंक्रीज करेगा, और ज़्यादा इंक्रीज करेगा तो और ज़्यादा कैपिटल का आउटफ्लो हो जाएगा इंडिया की स्टॉक मार्केट से। यूएसए के इन्वेस्टर्स अपना डॉलर वापस लेके चले जाएंगे, मतलब डॉलर के फॉर्म में जो इन्वेस्टमेंट है वो वापस लेके चले जाएंगे। इसके बाद देखो राइटर कहते हैं इंडिया का जो करंट अकाउंट डेफिसिट है ना, वो इस साल 3% ऑफ जीडीपी रहने की संभावना है।
जबकि आरबीआई ये मानता है करंट अकाउंट डेफिसिट अगर 2.5% ऑफ जीडीपी है ना, ये सेफ लिमिट है। और इंडिया के लिए एक बड़ी चिंता का कारण पता क्या है? इंडिया का फिस्कल डेफिसिट। फिस्कल डेफिसिट की सिंपल भाषा में आपको बोलूं तो सरकार कितना खर्चा कर रही है माइनस में कितना सरकार का रेवेन्यू है, ये होता है फिस्कल डेफिसिट। तो मतलब सरकार फिस्कल डेफिसिट में होता है सरकार खर्चा ज़्यादा करती है, रेवेन्यू सरकार के पास कम है। जैसे 110 रुपये खर्चा कर दिया और रेवेन्यू है सरकार का 100 रुपये, तो 10% सरकार का क्या हो गया, फिस्कल डेफिसिट। अब आप बोलोगे कि फिस्कल डेफिसिट का Rupee की वैल्यू से क्या लेना देना है। देखो इकोनॉमिक्स में ये सारी चीज़ें ना आपस में इंटरकनेक्टेड हैं। आप एक बात बताइए, अगर हमारे देश में फिस्कल डेफिसिट 10% ऑफ जीडीपी होगा, जो कि अभी है राइटर के अनुसार, कंबाइंड फिस्कल डेफिसिट अगर देखें ना सेंटर और स्टेट्स का, ये 10% ऑफ जीडीपी से ऊपर है। अगर फिस्कल डेफिसिट इतना ज़्यादा होगा तो फिर कंपनीज हमारे देश में ज़्यादा इन्वेस्ट नहीं करेंगी। इन्वेस्ट नहीं करेंगी मतलब हमारे देश में ज़्यादा डॉलर नहीं आएगा, यानी डॉलर नहीं आएगा तो सप्लाई कम हो गई। जिस चीज़ की सप्लाई कम होती है डिमांड ज़्यादा होती है, लगाइए वही रूल, डॉलर का जो रेट है Rupee के मुकाबले में फिर बढ़ेगा। इसलिए कंफर्ट जोन में इंडिया को रहने की आवश्यकता नहीं है। पिछले कुछ दिनों में सिचुएशन अगर स्टेबलाइज हुई है तो ज़रूरी नहीं कि फ्यूचर में भी Rupee की वैल्यू स्टेबल रहेगी डॉलर के मुकाबले में। इसके बाद देखो राइटर बोलते हैं, कुछ एक्सपर्ट्स का ये बोलना है कि इंडिया का फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व अभी भी अच्छा खासा भरा हुआ है, तो इसकी सहायता से Rupee की वैल्यू को स्टेबलाइज कर सकते हैं। राइटर कहते हैं देखो बात ये नहीं है कि आपका फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व कितना भरा हुआ है, जिसकी सहायता से फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व में मान लीजिए डॉलर पड़ा है अच्छा खासा, तो उसको मार्केट में रिलीज कर दिया जाए, सप्लाई इंक्रीज हो जाए डॉलर की और रेट स्टेबलाइज हो जाए Rupee का। लेकिन राइटर कहते हैं जब देखो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व खाली होने की रेट पर आया ना, तो इतना तेजी से खाली हो सकता है, अगर एक्सटर्नल सिचुएशन खराब हो तो फिर कितना भी भरा हुआ हो कोई फर्क नहीं पड़ता। तो फर्क इस बात से नहीं पड़ता कि फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व आपका कितना भरा हुआ है, फर्क इस बात से बढ़ता है कितने रेट से वो खाली हो रहा है। कुछ एग्जांपल्स देते हैं राइटर, जैसे मार्च 2022 में फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व था 21% ऑफ जीडीपी, फाइनेंशियल ईयर 2022 में घट के हो गया 17% ऑफ जीडीपी। तो मतलब ये बहुत तेजी से कम हो सकता है। बर्न रेट कितनी है उस पर डिपेंड करता है, ना कि अभी फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व में कितना पैसा है। अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन ये उठता है, सरकार क्या कर रही है फिर? चलो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व मान लिया, एक ऑप्शन है कि कुछ फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व से डॉलर रिलीज कर दिया जाए Rupee को स्टेबलाइज करने के लिए, जो कि परमानेंट सॉल्यूशन नहीं है राइटर के अनुसार। सरकार ने ना डोमेस्टिक ट्रेडर्स को अलाउ किया है कि वो अपना इंपोर्ट और एक्सपोर्ट बिल जो है ना Rupee में सेटल डाउन कर सकते हैं।
कुछ लोगों ने बोला सरकार की कोशिश है Rupee को इंटरनेशनलाइज करने की, कि जो इंटरनेशनल ट्रेड है इंडिया का वो डॉलर के मुकाबले में Rupee में हो। बट देखो मेनली ये जो चीज़ थी ना वो रशिया से ऑयल परचेज करने के लिए थी। अभी तक ये अरेंजमेंट शुरुआत भी नहीं हुई है इस अरेंजमेंट की कि रशिया से हम Rupee में डॉलर परचेज करें, सॉरी Rupee में एनर्जी परचेज करें, क्रूड ऑयल परचेज करें, क्योंकि रशिया के ऊपर वेस्टर्न कंट्रीज ने सैंक्शंस लगाए हुए हैं, रशिया डॉलर में ट्रेड नहीं कर सकता। तो इसके लिए इंडिया ने कहा था कि डोमेस्टिक ट्रेडर्स जो हैं वो Rupee में अपना इंपोर्ट और एक्सपोर्ट बिल सेटल डाउन कर सकते हैं। लेकिन रशिया से अभी हमने बोल तो दिया इंडिया ने, बट अभी हमने Rupee देकर ऑयल परचेज करना स्टार्ट नहीं किया है। जब इंडिया एक बार ऐसा करेगा फिर तो देखो एक महीने में चार बिलियन डॉलर्स की हमारी बचत हो जाएगी, मतलब इतना डॉलर में जो रुपया है हमारा बच जाएगा, इतना डॉलर बच जाएगा और ट्रेड डेफिसिट भी कम होगा, ये भी इसका फायदा होगा। तो जल्द से जल्द इंडिया को इस अरेंजमेंट को इंप्लीमेंट करना स्टार्ट करना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट में राइटर ये बोलते हैं रियल इफेक्टिव एक्सचेंज रेट के हिसाब से अगर देखें, पहले तो ये जान लीजिए रियल इफेक्टिव एक्सचेंज रेट क्या होता है। देखो weighted average of countries currency, मतलब इंडिया की करेंसी की क्या वैल्यू है as compare to basket of other major currencies, यानी दूसरी जो मेजर करेंसीज है ना उनके कंपैरिजन में इंडिया की करेंसी की क्या वैल्यू है। तो अगर इस हिसाब से देखें रियल इफेक्टिव एक्सचेंज रेट के हिसाब से, तो अभी भी देखो इंडिया की जो करेंसी है यानी Rupee वो थोड़ा ओवर वैल्यूड है, थोड़ा सा और कम हो सकती है। तो इतना भी आरबीआई को डरने की आवश्यकता नहीं है। अगर थोड़ा सा Rupee कमजोर होता है डॉलर के मुकाबले में तो फिर इससे एक्सपोर्ट बूस्ट हो सकता है, क्योंकि देखो चाइना तो जानबूझ के अपनी करेंसी को डेप्रिशिएट करता है एक्सपोर्ट को बूस्ट करने के लिए। और इससे एक फायदा यह भी हो सकता है, ऑयल को छोड़ के बाकी जो चीजें हैं ना उनका इंपोर्ट कम होगा अगर Rupee की वैल्यू डॉलर के मुकाबले में थोड़ा और कम होती है, तो वो चीजें देश में ही जनरेट होने लगेंगी, प्रोड्यूस होने लगेंगी, तो इससे हमारा करंट अकाउंट डेफिसिट भी कम होगा। लेकिन देखो इससे एक खतरा है, Rupee की वैल्यू डॉलर के मुकाबले में और ज्यादा कम होगी तो इन्फ्लेशन बढ़ सकती है। अब देखो इन्फ्लेशन अगर बढ़ सकती है तो डी सुब्बाराव कहते हैं इसके लिए फिर मॉनेटरी पॉलिसी आप अपनाइए, रेपो रेट वगैरह आपको इंक्रीज करनी है तो कर दो, फिर इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए इसमें चिंता करने की बात नहीं है। समझ गए? तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया Rupee की डॉलर के मुकाबले में घटती वैल्यू के बारे में और आगे सरकार को क्या करना चाहिए। चलते हैं आगे।
नेक्स्ट आर्टिकल देखो Agrochemicals से संबंधित है, आप GS Paper 3 के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो आज भी हमारे देश में एग्रीकल्चर जो है लाइवलीहुड का सबसे मेन सोर्स है और एग्रीकल्चर में Agrochemicals का यानी केमिकल फर्टिलाइजर्स और पेस्टिसाइड्स का इस्तेमाल अंधाधुंध होता है। जब से ग्रीन रेवोल्यूशन आई है तब से सिंथेटिक फर्टिलाइजर्स और पेस्टिसाइड्स का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। एक तरफ देखो ये दावा है कि इससे पैदावार इंक्रीज होती है, प्रोडक्टिविटी इंक्रीज होती है, लैंड की ज़्यादा फसल प्रोड्यूस होती है, लेकिन देखो इनके नुकसान भी बहुत सारे हैं। इन फर्टिलाइजर्स की वजह से ना सिर्फ इन्वायरमेंट को नुकसान पहुंचता है बल्कि ये केमिकल्स फूड चेन में भी एंटर कर जाते हैं। उसके बाद ना सिर्फ प्लांट की हेल्थ पर, ह्यूमन की हेल्थ पर, बल्कि एनिमल्स की हेल्थ पर भी ये केमिकल्स असर डालते हैं जिनको खेती में यूज़ किया जाता है। तो हमें चाहिए कि इन केमिकल्स का जो इस्तेमाल है वो कम से कम हो और कोई सस्टेनेबल अल्टरनेटिव हम फाइंड आउट करें कि अगर ये हमें नहीं यूज़ करना तो फिर क्या यूज़ किया जाए। करंट स्टेटस की देखो अगर हम बात करें, फाइनेंशियल ईयर 2020 में इंडिया ने 61 मिलियन टन के फर्टिलाइजर्स कंज्यूम किए, जिसमें से 55% तो सिर्फ यूरिया था। और इसके बाद फाइनेंशियल ईयर 2021 में इंडिया में 65 मिलियन टन के जो फर्टिलाइजर्स हैं वो कंज्यूम हुए। और करंटली हमारे देश में फर्टिलाइजर की प्रोडक्शन जानते हो कितनी है? 42 से लेकर 45 मिलियन टन के बीच में। यानी थोड़ा बहुत फर्टिलाइजर्स तो हम बाहर से इंपोर्ट करते हैं, वो थोड़ा बहुत कितना है? 18 मिलियन टन। हमारे देश में प्रोड्यूस कम होता है, कंजप्शन ज़्यादा है। सेंटर के द्वारा यानी यूनियन गवर्नमेंट के द्वारा सब्सिडी दी जाती है यूरिया फर्टिलाइजर्स के इस्तेमाल के लिए और सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा मैक्सिमम रिटेल प्राइस भी तय किया जाता है। तो अब देखो किसानों को जो फर्टिलाइजर्स हैं वो सस्ते मिलते हैं, जो चीज़ सस्ती मिलती है उसका इस्तेमाल भी बढ़ जाता है। अगर देखो पेस्टिसाइड्स को रेगुलेट करने के लिए लास्ट की बात करें, हमारे देश में पेस्टिसाइड्स रेगुलेट होते हैं बाय इंसेक्टिसाइड्स एक्ट 1968 और इंसेक्टिसाइड्स रूल 1971। एक्ट को इंप्लीमेंट के लिए रूल्स लाए गए थे 1971 में। इंसेक्टिसाइड्स यानी इंसेक्ट्स को मारने के लिए, हर्बिसाइड्स जो अनवांटेड प्लांट्स होते हैं उनको मारने के लिए, रोडेंटिसाइड्स जैसे चूहे इत्यादि फसल को नुकसान पहुंचाते हैं ना उनको मारने के लिए, और फंजीसाइड्स फंगस लग जाता है प्लांट्स को उनको मारने के लिए, ये तमाम तरह के पेस्टिसाइड्स देश में इस्तेमाल होते हैं। और इंडिया में पेस्टिसाइड्स की मार्केट 2021 में जानते हो कितनी थी? 212 बिलियन रुपीस आईएनआर है ना, और 2027 में ये बढ़ के हो जाएगी 320 बिलियन रुपीस। इश्यूज क्या हैं केमिकल फर्टिलाइजर्स और पेस्टिसाइड से संबंधित? सबसे पहले इनअप्रोप्रिएट यूज ऑफ फर्टिलाइजर्स। देश में देखो दो सौ बानवे आउट ऑफ 525, 292 डिस्ट्रिक्ट्स आउट ऑफ 525, मतलब टोटल डिस्ट्रिक्ट्स तो ज़्यादा हैं, लेकिन राइटर ने 525 डिस्ट्रिक्ट्स की संख्या शायद इसलिए दी है कि बाकी डिस्ट्रिक्ट्स में ज़्यादा फर्टिलाइजर्स का इस्तेमाल नहीं होता होगा, खेती बहुत कम होती होगी। तो राइटर ये कहना चाहते हैं कि 525 में से दो सौ बानवे डिस्ट्रिक्ट्स ऐसे हैं जहां पे 85% जो फर्टिलाइजर्स है वो उनका इस्तेमाल होता है। और फर्टिलाइजर्स में भी वैसे तो देखो एन पी के रेशो जो है four is to two is to one होनी चाहिए, मतलब यूरिया, फॉस्फोरस और पोटेशियम, इन तीनों के बीच की रेशो जो है कायदे से four is to two is to one होनी चाहिए। लेकिन यूरिया चूंकि सस्ता मिलता है तो यूरिया का इस्तेमाल किसान ज़्यादा करने लगते हैं, ओवर यूज हो जाता है यूरिया का। इसके साथ साथ यूरिया को कुछ दूसरी इंडस्ट्रीज में भी डाइवर्ट कर दिया जाता है, जैसे डेयरी में, टेक्सटाइल में, पेंट में, फिशरीज में। अब ओवर यूज होता है यूरिया का, इस वजह से लैंड जो है अब ज़्यादा अच्छे से रिस्पॉन्ड नहीं करता फर्टिलाइजर्स के अगेंस्ट। मतलब पहले थोड़ा फर्टिलाइजर इस्तेमाल करते थे, ज़्यादा पैदावार बढ़ती थी, लेकिन अब बहुत बहुत फर्टिलाइजर इस्तेमाल करना पड़ता है, तब भी प्रोडक्टिविटी इतनी ज़्यादा नहीं बढ़ती। नेक्स्ट है बायोमैग्निफिकेशन, ये इन्वायरमेंट में आपने पढ़ा होगा। देखो सिंथेटिक फर्टिलाइजर्स में जो केमिकल्स इस्तेमाल होते हैं ना, बहुत ज़्यादा जहरीले होते हैं, टॉक्सिक होते हैं, और ये वेरियस ऑर्गेनिजम्स के टिश्यूज में जमा होते रहते हैं जैसे जैसे हम फूड चेन में ऊपर जाते हैं। समझ गए? इससे उनकी सेहत पर बहुत ज़्यादा प्रतिकूल असर पड़ता है, यानी एडवर्स इंपैक्ट पड़ता है। नेक्स्ट है क्रिएटिंग डेड जोन्स। देखो केमिकल फर्टिलाइजर्स में फॉस्फेट्स, नाइट्रेट्स, ये सब चीज़ें होती हैं। जब आप इनको बिना यूज़ किए सोइल में छोड़ देते हैं तो देखो बारिश आएगी, नदी में आ जाएंगे ये नाइट्रेट्स और फॉस्फेट्स, और नदी में आ जाएंगे, नदी गिरती है समुद्र में, समुद्र में आ जाएंगे या, या फिर किसी लेक में आ जाएंगे। तो जहां पे भी ये न्यूट्रिएंट्स जमा होंगे ना, वहां पे एल्गी की ग्रोथ काफी ज्यादा इंक्रीज हो जाएगी, यूट्रोफिकेशन हो जाता है। यूट्रोफिकेशन में क्या होता है कि न्यूट्रिएंट्स आ गए, न्यूट्रिएंट्स की वजह से एल्गी की ग्रोथ इंक्रीज हो गई। अब एल्गी डिकम्पोज भी होगा, डिकम्पोज होगा तो फिर CO2 जो है ज़्यादा प्रोड्यूस होगा, ओशन का पीएच गिर जाएगा, ओशन की एसिडिफिकेशन होती है इस वजह से, और बाकी जो स्पीसीज है ना उनका दम घुटने लगता है, वो मरने लगते हैं, इससे डेड जोन क्रिएट हो जाता है। समझ गए? यूट्रोफिकेशन हो गया, बायोमैग्निफिकेशन हो गया, ये कंसेप्ट्स आप एनवायरनमेंट में डिटेल से पढ़ते हो, लेकिन अभी आप मेंस के पर्सपेक्टिव से समझ रहे हो। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है डेटेरियोरेटिंग सॉइल हेल्थ। देखो इन केमिकल्स का अगर ज़्यादा इस्तेमाल होता है ना तो सोइल की एसिडिफिकेशन होती है। सोइल की एसिडिफिकेशन होने की वजह से ऑर्गेनिक मैटर यानी ह्यूमस कंटेंट जो है कम होने लगता है सोइल में, जिससे प्लांट्स ज़्यादा लंबे नहीं हो पाते, प्लांट्स की जो ग्रोथ है वो कम रह जाती है। इससे ग्रीन हाउस गैसेस भी रिलीज हो जाती हैं एटमॉस्फेयर में, मतलब सोइल की हेल्थ पर प्रतिकूल असर पड़ता है, एडवर्स इंपैक्ट पड़ता है ज़्यादा केमिकल्स के इस्तेमाल करने से। इसके बाद लास्ट है डिसप्रपोर्शनेट यूजेज ऑफ पेस्टिसाइड्स। जैसे आपको पता है अंधाधुंध इस्तेमाल किया जाता है किसानों के द्वारा पेस्टिसाइड्स को, साइंटिफिक अवेयरनेस नहीं होती किस प्रपोर्शन में कितना इस्तेमाल करना है, और पेस्टिसाइड्स लाइसेंस और मार्केटिंग का भी प्रॉपर रेगुलेशन हमारे देश में नहीं होता। जैसे देखो अभी भी 104 पेस्टिसाइड्स हमारे देश में जो प्रोड्यूस होते हैं उनको दो या फिर दो से अधिक देशों में बैन किया जा चुका है, बट इंडिया में अभी भी वो धड़ल्ले से बिक रहे हैं, सरकार उन पर लगाम नहीं लगा रही है। अब क्वेश्चन उठता है क्या किया जा सकता है। सबसे पहले inclusion of bio fertilizers. Bio fertilizers जैसे कि देखो राइजोबियम, इनका ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल किया जाए, ये कॉस्ट इफेक्टिव होते हैं, इको फ्रेंडली होते हैं। अब एक अच्छी बात यह है इनको ज़्यादा बड़ी मात्रा में प्रोड्यूस करना होना खेत में ही प्रोड्यूस किया जा सकता है। ये 40 से 50 किलोग्राम नाइट्रोजन को फिक्स कर सकते हैं और क्रॉप यील्ड भी 10 से लेकर 40% तक इंक्रीज कर सकते हैं पर्टिकुलर लैंड के टुकड़े में। इसके बाद next ensuring year round ground cover. अब देखो वो एरियाज जहां पे ना सोइल का इरोजन ज्यादा होता है वहां पे ना कुछ पौधे ऐसे उगाए जाएं जो सदाबहार हों, पूरे साल वो सोइल पर बने रहें। इससे क्या होगा, सोइल का इरोजन नहीं होगा। मान लीजिए कुछ ऐसे पौधे उगा दिए, ऐसे पेड़ उगा दिए जो हमेशा सदाबहार रहते हैं, तो सोइल का इरोजन नहीं होता क्योंकि लैंड खाली नहीं रहता, कुछ पौधे तो वहां पे हमेशा रहेंगे। Next rural fertilizer banks. Fertilizer को देखो रेगुलेट किया जा सकता है रूरल इलाकों में रूरल फर्टिलाइजर बैंक्स इस्टेब्लिश करके। किसानों का ना आधार लिंक्ड अकाउंट होना चाहिए, तो जब भी वो फर्टिलाइजर परचेज करें सारा डेटा हो, किसान कहाँ पे किस एरिया में कितना फर्टिलाइजर इस्तेमाल कर रही हैं। सेल से संबंधित भी डिजिटल रिकॉर्ड होना चाहिए ताकि कृषि डिपार्टमेंट सर्विलियंस कर सके कहाँ पे किसान अंधाधुंध इस्तेमाल कर रहे हैं फर्टिलाइजर्स को। नेक्स्ट है crop audit and farmer awareness. Panchayat level पे क्रॉप ऑडिट कंडक्ट करवाना चाहिए एक्सपर्ट्स के द्वारा समय समय पे, ताकि सोइल में फर्टिलाइजर्स और पेस्टिसाइड्स के कंटेंट्स को ट्रेस किया जा सके। इसके लिए अवेयरनेस कैंपेन भी चलाने की आवश्यकता है ताकि किसानों को बताया जा सके कि आपको कितना फर्टिलाइजर्स चाहिए। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया Agrochemicals के इस्तेमाल से संबंधित। अब इसके बाद देखो नेक्स्ट आर्टिकल, यूनियन गवर्नमेंट की एक स्कीम है Jal Jeevan Mission, इसके इंप्लीमेंटेशन से संबंधित है। कोई बहुत ज़्यादा खास आर्टिकल तो है नहीं, लेकिन क्या है दो तीन पॉइंट्स जो भी इंपॉर्टेंट है उनको डिस्कस कर लेते हैं। आप जीएस पेपर वन के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। यूनियन गवर्नमेंट की ना बहुत एम्बिशियस स्कीम है, 2024 आते आते हर रूरल हाउस होल्ड को पाइप्ड Water की सप्लाई मिलनी चाहिए। मतलब हर एक रूरल हाउस होल्ड के घर में पाइप से पानी पहुंचना चाहिए। ऐसा नहीं कि घर की महिलाओं को मटका लेके जाना पड़ रहा है दूसरी जगह पर और पानी लेकर वापस आना पड़ रहा है, नहीं। तो ये एम्बिशियस स्कीम है सरकार की। सरकार के अनुसार दावा ये है, Jal Jeevan Mission के अंतर्गत department of drinking water and sanitation ने अभी तक 10.2 करोड़ रूरल हाउस होल्ड्स को पानी पहुंचा दिया है, यानी टोटल जितने एलिजिबल हैं उसका 53%। सरकार का ये दावा है 2019 में जब हमने स्कीम लॉन्च की थी उससे ये परसेंटेज बहुत ज़्यादा है। राइटर कहते हैं देखो इंप्रूवमेंट हुआ है, अच्छी बात है। हाल ही में एक प्राइवेट एजेंसी के द्वारा ऑडिट करवाया गया, उसने डेटा प्रेजेंट किया 62% ऑफ रूरल हाउस होल्ड्स के पास अभी पाइप्ड Water से सप्लाई आती है। लेकिन एक पार्लियामेंट्री पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी की रिपोर्ट आई थी, उसमें बोला गया था सिर्फ 46 हाउस होल्ड्स के पास अभी फंक्शनल टेप है, यानी पाइप से पानी आता है। देखो डेटा थोड़ा बहुत तो वेरी करेगा क्योंकि सर्वे पर आधारित ये डेटा है, लेकिन अच्छी बात यह है ये मिशन जो है वो प्रोग्रेस कर रहा है, तो सरकार 2024 में टारगेट अचीव कर सकती है, इतनी बड़ी बात नहीं है। लेकिन कुछ चीज़ों जिन पर ध्यान देने की आवश्यकता है वो इस प्रकार से हैं। डिस्पैरिटीज काफ़ी ज़्यादा है, जहां देखो तमिलनाडु, हिमाचल प्रदेश, गोवा, पुडुचेरी कुछ ऐसे स्टेट्स और यूटीज हैं जहां पे 80% से ज़्यादा रूरल हाउस होल्ड्स के पास पानी की सप्लाई है पाइप से। लेकिन राजस्थान, केरला, मणिपुर, त्रिपुरा, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, मिजोरम, सिक्किम, ये कुछ ऐसे राज्य हैं जहां पे रूरल हाउस होल्ड्स में आधे भी कम हाउस होल्ड्स ऐसे हैं जहां पर पानी की सप्लाई होती है पाइप से। अब देखो 75% हाउस होल्ड्स ऐसे हैं जिनको एक हफ्ते में सातों दिन पानी आता है, 8% हाउस होल्ड्स ऐसे भी हैं जिनको हफ्ते में सिर्फ एक दिन पानी मिलता है। On an average house holds को हर दिन 3 घंटे पानी मिलता है। क्लोरीन कंटामिनेशन की भी दिक्कत है, पानी जो मिलता है पाइप से घर में आता है उसमें क्लोरीन मिला हुआ होता है। बहुत से आंगनवाड़ी सेंटर्स और स्कूल्स जिनमें सर्वे किए गए वहां पे क्लोरीन के जो रेजिड्यूल लिमिट्स, क्लोरीन के जो रेजिड्यूज थे ना वो परमिसिबल लिमिट से ज़्यादा थे, तो ये चिंता की बात है। लास्ट में राइटर बोलते हैं कोविड नाइन्टीन की पेंडेमिक ने इस स्कीम की इंप्लीमेंटेशन पर असर डाला, बट देखो अब सरकार के पास अच्छा मौका है इस एम्बिशियस स्कीम को इंप्लीमेंट करने का, और आज़ादी को 75 वर्ष हो गए, अभी तक हम घर घर पानी नहीं पहुंचा पाए हैं। ये इस स्टिग्मा से अब हमें दूर जाने की आवश्यकता है और जल्द से जल्द स्कीम के टारगेट को अचीव करने की आवश्यकता है। इसके लिए central government various state governments के साथ मिलकर काम करे और जिस भी इंफ्रास्ट्रक्चर की आवश्यकता है वो इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड करें। सिर्फ इलेक्शन के लिए ये स्कीम की इंप्लीमेंटेशन नहीं होनी चाहिए। वास्तव में डिजर्विंग लोग जो हैं उनके हित को ध्यान में रखते हुए स्कीम के टारगेट को जल्द से जल्द इंप्लीमेंट करने की, अचीव करने की आवश्यकता है। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया।
इंपॉर्टेंट आर्टिकल Mediation से संबंधित है। आप जीएस पेपर सेकंड के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो।
Mediation बिल पर आर्टिकल देखो इसलिए आया है, वैसे तो ये बिल 2021 में आया था, पार्लियामेंट में प्रेजेंट किया गया था, लेकिन उसमें पास नहीं हुआ था। उस समय इस बिल को भेज दिया गया था पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी के पास। तो अब पार्लियामेंट्री पैनल ने अपनी रिपोर्ट सबमिट की है, अभी भी नहीं की है, मतलब जुलाई में की थी, लेकिन आर्टिकल राइटर्स ने आज लिखा है क्योंकि आने वाले सेशन में इस बिल को पास किया जा सकता है, ऐसी संभावना है। तो 2021 का जो बिल था इसमें क्या था, क्या कमियां थी, वो हम डिस्कस कर लेते हैं।
देखो, ये जो Mediation टर्म है ना, सिंपल है, आसान है, आपको इसका मतलब पता होगा, फिर भी एग्जाम्पल के साथ ब्रीफ में बता देता हूँ। मान लीजिए कोई पर्सन है सोनू, सोनू राजेंद्र नगर में रह रहा है, आईएएस की तैयारी कर रहा है, किराए पर रहता है सोनू, मकान मालिक के साथ रेंट को लेकर डिस्प्यूट हो जाता है। अब देखो, एक सॉल्यूशन तो सोनू के पास ये है कि कोर्ट में केस फाइल करे, लेकिन सोनू को तैयारी करनी है, वो नहीं चाहता कि कोर्ट में केस फाइल किया जाए, इतना समय लगे, इतना पैसा बर्बाद हो, इतनी एनर्जी इन्वेस्ट हो, मेरा फोकस डाइवर्ट हो। मकान मालिक भी ये नहीं चाहता। तो सोनू और मकान मालिक किसी थर्ड इंडिविजुअल के पास जाते हैं दोनों मिलके, और उसको बोलते हैं कि भैया आप हमारा समझौता करवा दो। जो तीसरा इंडिविजुअल है ना, वो न्यूट्रल है, वो सोनू और मकान मालिक के बीच में समझौता करवा देता है जो दोनों को मंजूर होता है। तो तीसरा जो थर्ड न्यूट्रल पर्सन है ना, जिन्हें, जिसने सोनू और मकान मालिक के बीच में समझौता करवाया, वो है मीडिएटर, और उसने जो करवाया है वो है Mediation. सिंपल टर्म है, ये टेक्निकल डेफिनेशन है जो आप आंसर्स में लिख सकते हो। Mediation एक प्रकार का अल्टरनेटिव डिस्प्यूट रेजोल्यूशन है जिसमें जो इन्वॉल्व पार्टीज हैं जिनके बीच में डिस्प्यूट होता है, सोनू एंड मकान मालिक, वो न्यूट्रल थर्ड पार्टी के पास जाते हैं जो कि उनकी हेल्प करता है किसी सेटलमेंट पर राजी होने में। Mediation देखो सामान्यतः नॉन बाइंडिंग होता है, मतलब मीडिएटर ने जो समझौता करवाया ना, मर्जी है सोनू और मकान मालिक उसे माने या फिर ना माने। लेकिन कई बार ऐसा भी हो सकता है कि Mediation में पहले से दोनों पार्टीज राजी हो जाएं कि जो भी हमारे बीच में Mediation होगी वो बाइंडिंग होगी, उसे हमें दोनों को मानना होगा। तो सामान्यतः नॉन बाइंडिंग होता है, लेकिन दोनों पार्टीज पहले से सोच लें तो वो बाइंडिंग भी हो सकता है। देखो Mediation से ना बहुत सारे फायदे होते हैं। कोर्ट में अगर केस जाता है तो आज ऑलरेडी आपको पता है केसेस की पेंडेंसी कितनी ज़्यादा है। सोनू ने केस फाइल कर दिया, पता लग गया कि सोनू को आईएएस बने आठ साल हो गए, लेकिन रेंट का जो केस है अभी तक चल रहा है। समझ गए, टाइम बर्बाद होता है, पैसा जाता है, हरासमेंट होती है। तो Mediation में जल्दी से अगर केस सोल्व हो जाता है, एग्रीमेंट हो जाता है, तो सबको फायदा है ना, सबके लिए विन विन सिचुएशन है। कोर्ट के लिए विन विन सिचुएशन है कि और केस नहीं बढ़े, सरकार के लिए विन विन सिचुएशन है, जो इन्वॉल्व पार्टीज हैं जिनके बीच में डिस्प्यूट है उनके लिए विन विन सिचुएशन है। तो इसीलिए सरकार Mediation समेत अल्टरनेटिव डिस्प्यूट रेजोल्यूशन में दूसरे भी जो मैकेनिज्म्स हैं ना, जैसे आर्बिट्रेशन, उनको सरकार प्रमोट करती है, लेकिन इस आर्टिकल में फोकस Mediation पर है। सरकार ना Mediation के लिए अब एक बिल लाने वाली है पार्लियामेंट में, क्योंकि Mediation ना अब काफी ज्यादा जरूरी भी हो गया है और इसको रेगुलेट करना भी जरूरी है। तो इसलिए सरकार चाहती है कि Mediation एक तरीके से होना चाहिए, इसको हमें प्रमोट करना चाहिए। तो इसीलिए सरकार एक बिल लेना लाना चाहती है और बिल लाने से पहले सरकार ने एक ड्राफ्ट रिलीज किया है, कमेंट मांगे हैं और उसी ड्राफ्ट पर राइटर ने यह आर्टिकल लिखा है। राइटर कहते हैं देखो तीनों एस्पेक्ट्स हैं, मतलब बिल कुछ मायनों में अच्छा भी है, कुछ इसमें कमियां भी हैं और कुछ तो प्रोविजंस ऐसे हैं जिनको देखकर निराश होने की आवश्यकता है। तो सबसे पहले हम चीजें डिस्कस करेंगे कि इस ड्राफ्ट में, Mediation संबंधी ड्राफ्ट में अच्छी अच्छी चीजें क्या हैं। सबसे पहले तो देखो बिल में एक चीज ये एक्नॉलेज की जाती है कि Mediation को अब एक पूरी तरह से प्रोफेशन मानना जरूरी है। जैसे आपको एग्जांपल देता हूं, सोनू और मकान मालिक के बीच में विवाद हुआ ना, वो जिस थर्ड पार्टी न्यूट्रल पर्सन के पास जाते हैं, ऐसा नहीं कि वो अपनी किराना की दुकान कर रहा है और सोनू जाके बोलता है कि भैया आपके पास थोड़ा सा टाइम हो तो Mediation करवा दो, ऐसा नहीं। जो थर्ड पार्टी इंडिविजुअल हो ना, वो प्रोफेशनल हो, उसका काम ही हो कि दिन रात Mediation करवाना, उसका प्रोफेशन हो। इसके बाद बिल ये भी एक्नॉलेज करता है कि देखो ऑलरेडी कुछ इंस्टीट्यूट्स हमारे देश में ऐसे हैं जो मीडिएटर्स को ट्रेनिंग देते हैं, कुछ और अच्छे इंस्टीट्यूट्स इस्टाब्लिश किए जाएं मीडिएटर्स को ट्रेनिंग देने के लिए, ताकि वो स्ट्रक्चर्ड वे में Mediation करवा सकें, डेफिनेट रूल्स के अकॉर्डिंग। रूल्स देखो डिफाइन किए जा सकते हैं, जैसे मीडिएटर पहला क्वेश्चन पूछेगा सोनू से, आप क्या चाहते हो सोनू, कितना रेंट आप देना चाहते हो। फिर मीडिएटर क्वेश्चन पूछेगा किससे, मकान मालिक से, कि आप इतना रेंट क्यों ले रहे हो। इस प्रकार से स्ट्रक्चर्ड वे में दोनों का पक्ष जान के एक सिस्टमेटिक प्रोसीजर के हिसाब से जो मीडिएटर है वो Mediation करवाए, इसके लिए उनको ट्रेनिंग प्रोवाइड कर सकते हैं ये institutes. Next step, next point देखो बहुत इंपॉर्टेंट है। बिल में ये कहा गया है कोई भी लिटिगेशन हो उससे पहले एक बार एक Mediation का सेशन जरूर हो। मान लीजिए आप कोई भी केस फाइल करना चाहते हो, जैसे अभी एक्स्ट्रा अटेम्प्ट्स के लिए कुछ जो स्टूडेंट्स हैं वो अपना प्रोटेस्ट कर रहे हैं, वो कोर्ट में जाना चाहते हैं, तो मान लीजिए लिटिगेशन फाइल करने से पहले एक सेशन उनका Mediation का जरूर होना ही चाहिए। मतलब वो थर्ड पार्टी इंडिविजुअल के पास जाएं दोनों पार्टीज, जिसमें मीडिएटर जो है वो एक्सप्लेन करेगा कि Mediation के भैया ये ये फायदे हैं, ऐसे Mediation होगा। पूरा सेशन अटेंड करने के बाद दोनों पार्टीज की मर्जी है कि वो Mediation को ऑप्ट करना चाहते हैं या फिर कोर्ट में जाना चाहते हैं, लेकिन एक सेशन
लिटिगेशन फाइल करने से पहले Mediation का जरूर होना चाहिए, जिसमें मीडिएटर Mediation के फायदे बताएगा और बताएगा कैसे आप Mediation को प्रोसीड कर सकते हो। अब Mediation का सेशन अटेंड करने के बाद दोनों पार्टीज राजी हैं तो Mediation कर सकते हैं। दोनों में से एक पार्टी भी अगर नहीं चाहता है कि नहीं नहीं मुझे Mediation नहीं करनी, तो भैया जाओ आप कोर्ट में, हमें क्या करना है, Mediation ऐसा, मीडिएटर ऐसा बोलेगा। इसके बाद देखो ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कई बार ऐसी दिक्कत आती है, मान लीजिए जो डिस्प्यूटेड पार्टीज है ना, दो पार्टीज के बीच में विवाद है, सोनू और मकान मालिक। अब सोनू को धमकी देता है मकान मालिक, Mediation का सेशन दोनों के बीच में चल रहे हैं, लेकिन इसी बीच मकान मालिक सोनू को धमकी दे देता है कि मेरा रूम खाली कर दो, तो फिर Mediation के सेशंस के बीच में ही सोनू कोर्ट में जा सकता है स्टे लेने के लिए कि देखो Mediation का सेशन चल रहा है और ये हमें निकाल रहा है, तो प्लीज ग्रांट मी स्टे। तो कोर्ट स्टे लगा सकती है। स्टे लगने के बाद में सोनू और मकान मालिक Mediation के सेशन फिर से भी स्टार्ट कर सकते हैं, रिज्यूम कर सकते हैं। तो मतलब क्या हुआ, इंटरिम ऑर्डर हासिल करने के लिए कोई भी पार्टी कोर्ट में जा सकती है और बाद में फिर से Mediation के जो सेशन है वो रिज्यूम कर सकती है। Next point, online dispute resolution की बात भी बोली गई है बिल में, क्योंकि कोविड नाइन्टीन के बाद तो देखो ऑनलाइन काफ़ी ज़्यादा जो लिटिगेशंस हैं उनकी सुनवाई होने लगी है, तो Mediation भी ऑनलाइन हो सकता है, इसको एक्नोलेज किया गया है बिल में। नेक्स्ट पॉइंट, नेक्स्ट पॉइंट देखो, ये ध्यान से सुनिएगा, जो चुप, जो ये सिंगापुर कन्वेंशन ऑन Mediation है ना, ये देखो इंटरनेशनल कन्वेंशन है Mediation से संबंधित और इंडिया भी इसका सिग्नेटरी है। अब बिल में यह कहा गया है कि सिंगापुर कन्वेंशन ऑन Mediation के तहत विभिन्न कंट्रीज की पार्टीज के बीच जो Mediation हुआ है ना, वो इंडिया में भी लागू होगा। अब मैं आपको एग्जांपल देता हूं जल्दी से। मान लीजिए सिंगापुर की कोई कंपनी है और इंडिया में आके उसने एक्ट किया, किसी चीज को लेकर विवाद हो गया, तो सिंगापुर कन्वेंशन ऑन Mediation के तहत सिंगापुर की कंपनी और इंडिया की कंपनी के बीच कॉमर्शियल सेटलमेंट हुआ, मतलब Mediation हुआ, तो वो Mediation इंडिया में भी लागू होगा, इंडिया में भी इन्फोर्स होगा। तो ये तो देखो अभी तक सारी हमने अच्छी अच्छी चीजें डिस्कस की। अब ड्राफ्ट का यानी Mediation संबंधित बिल का क्रिटिसिज्म राइटर डिस्कस करते हैं। सबसे पहली बात वो बोलते हैं, सरकार के द्वारा ये सोचा गया है बिल जो है वो इंडिया को Mediation के क्षेत्र में एक हब बनाएगा, मतलब हब फॉर इंटरनेशनल Mediation बनाएगा ये बिल। लेकिन एग्जैक्टली उल्टा हो सकता है। अब आपके मन में आएगा ऐसा क्यों, अभी तक तो सारा अच्छा अच्छा ही डिस्कस किया, उल्टा क्यों हो जाएगा? बिल में देखो एक बात ये बोली गई है कि अगर जो इंटरनेशनल Mediation है जब इंडिया में कंडक्ट की जाएगी, इंटरनेशनल Mediation मतलब जिसमें फॉरेन पार्टीज इन्वॉल्व हों, अगर वो Mediation इंडिया में कंडक्ट होगी ना तो उसे डोमेस्टिक Mediation माना जाएगा।
फिर से बोलता हूं, अगर इंटरनेशनल Mediation, इंटरनेशनल Mediation मतलब जिसमें फॉरेन पार्टीज इन्वॉल्व हों, वो अगर इंडिया में कंडक्ट होगी तो उसे माना जाएगा कि ये डोमेस्टिक Mediation है। जबकि देखो डोमेस्टिक Mediation जो होती है ना इंडिया में, उसे जजमेंट माना जाता है कोर्ट का, कोर्ट का ऑर्डर माना जाता है। तो फिर आपको लगा होगा क्या दिक्कत है, कोर्ट का ऑर्डर माना जाता है। दिक्कत देखो ये है, सिंगापुर कन्वेंशन में ना ये बोला गया है कि ये कन्वेंशन उन पर लागू नहीं होती जो ऑलरेडी कोर्ट की जजमेंट्स हैं। जजमेंट्स पर सिंगापुर कन्वेंशन लागू नहीं होती, ऐसा सिंगापुर कन्वेंशन में बोला गया है। जबकि इंटरनेशनल Mediation अगर इंडिया में कंडक्ट होगा तो उसे डोमेस्टिक Mediation माना जाएगा। डोमेस्टिक Mediation मतलब कोर्ट का जजमेंट, यानी उन Mediation पर फिर सिंगापुर कन्वेंशन लागू नहीं होगी। सिंगापुर कन्वेंशन लागू नहीं होगी तो फिर मतलब वो Mediation जो इंडिया में हुआ है वो विभिन्न देशों में लागू नहीं होगा। तो फिर कौन आएगा इंडिया में Mediation करवाने के लिए जब वो विभिन्न देशों में लागू होगा ही नहीं। तो ये लूप होल है जो ड्राफ्ट में छूटा हुआ है, जिसे एड्रेस करना जरूरी है। अगर ये लूप होल नहीं एड्रेस किया गया तो फिर इंडिया हब नहीं बनेगा, यहाँ पे ईज ऑफ डूइंग बिजनेस नहीं प्रमोट होगा। तो आप इसे अभी एड्रेस कर दो, जो बिल पार्लियामेंट में फाइनली प्रेजेंट किया जाए उसमें ऐसा कोई प्रोविजन ना हो कि डोमेस्टिक Mediation माना जाएगा इंटरनेशनल Mediation जो इंडिया में कंडक्ट होगा। दूसरी खराब चीज राइटर ये बोलते हैं बिल के बारे में, देखो इस पूरे Mediation संबंधित स्फीयर को गवर्न किया जाएगा एक काउंसिल के द्वारा। काउंसिल में तीन मेंबर होंगे, रिटायर्ड सीनियर जज होंगे, पर्सन जिसको अल्टरनेटिव डिस्प्यूट रेजोल्यूशन का एक्सपीरियंस होगा, और एक एकेडमिक जिसने अल्टरनेटिव रेजोल्यूशन को कवर करवाया हो, जिसने इसके बारे में पढ़ाया हो। ये तीन मेंबर होंगे इस काउंसिल में। ये जो काउंसिल होगी ना, बहुत पावरफुल बॉडी होगी जो Mediation संबंधित चीजों को रेगुलेट करेगी, सर्टिफाई करेगी, मान्यता देगी, प्लान बनाएगी, गवर्न करेगी। लेकिन राइटर कहते हैं दुख की बात यह है कि इसमें एक भी मीडिएटर नहीं है। अल्टरनेट डिस्प्यूट रेजोल्यूशन में तो काफी सारी चीजें आती हैं, जैसे आर्बिट्रेशन आता है, रिकॉन्सिलेशन आता है, Mediation भी आता है। तो कोई जरूरी नहीं ना जिसने एडीआर के बारे में पढ़ाया हो वो Mediation का एक्सपर्ट हो। तो ये राइटर बोलना चाहते हैं इसमें एक्चुअल में वो पर्सन नहीं है जिसने Mediation करवाया हो। Mediation के बारे में पढ़ाना अलग चीज है, Mediation करवाना अलग चीज है। आपको लगा होगा ये दूसरे नंबर का पर्सन तो वही है ना, a person with experience of ADR. तो राइटर कहना चाहते हैं एडीआर में भी किसी को आर्बिट्रेशन का एक्सपीरियंस ज्यादा हो सकता है ना, Mediation हो सकता है वो बंदा नहीं करवाना कर, करवाता हो, वो आर्बिट्रेशन का एक्सपर्ट हो, हो सकता है कि वो रिकॉन्सिलेशन का एक्सपर्ट हो, Mediation का उसको एक्सपीरियंस ना हो। तो कुल मिला के काउंसिल ऐसी हो सकती है जिसमें Mediation करवाने वाला बंदा हो ही ना, तो फिर कैसे ये बंदा, कैसे ये काउंसिल अच्छे से रेगुलेट करवाएगी Mediation संबंधित चीजों को, ये ब्यूरोक्रेटिक बॉडी बन के रह जाएगी। नेक्स्ट कमी बिल में ये है, देखो, डिस्प्यूट रेजोल्यूशन का फील्ड है, जुडिशरी का डोमेन है, लेकिन बावजूद इसके chief justice of India picture में है ही नहीं। मतलब काउंसिल संबंधित मेंबर्स को जब अपॉइंट करने की बारी आएगी ना, तो उसमें सीजीआई का कोई रोल नहीं होगा, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया का कोई रोल नहीं होगा, जबकि डिस्प्यूट रेजोल्यूशन जो है वो एक जुडिशियल डोमेन है। ये भी एक कमी है। नेक्स्ट कमी ये है बिल में, बहुत सारे ऐसे डिस्प्यूट्स हैं जिनको मीडिएट नहीं करवाया जा सकता, जैसे फ्रॉड है। राइटर कहते हैं देखो फ्रॉड ना बहुत बार जब दो पार्टीज के बीच में डिस्प्यूट होता है ना, ए और बी, सोनू और मकान मालिक, वो ना बढ़ा चढ़ा के आरोप लगा देते हैं कि इसने मेरे साथ फ्रॉड किया, जबकि फ्रॉड एक्चुअल में हुआ नहीं होता है। बाद में दोनों पार्टीज किसी एग्रीमेंट पे राजी हो जाती हैं कि हाँ फ्रॉड नहीं हुआ है, मान लेते हैं ये डिस्प्यूट। बढ़ा चढ़ा के आरोप लगाने की आदत होती है विवाद जब भी पैदा होता है, लेकिन फ्रॉड का आरोप लगा दिया तो मतलब उस डिस्प्यूट का Mediation नहीं हो सकता। ऐसे ही ना एक लंबी लिस्ट है कि कौन कौन से इश्यूज का Mediation नहीं हो सकता, जैसे माइनर्स और पर्सन्स ऑफ अनसाउंड माइंड। जब ये पार्टी में इन्वॉल्व होंगे ना, कोई भी एक पार्टी में माइनर होगा या फिर पर्सन ऑफ अनसाउंड माइंड होगा, तो लॉ कहता है कि कोर्ट ऑर्डर पास कर सकते हैं इनको प्रोटेक्ट करने के लिए, तो इनका भी Mediation नहीं हो सकता। ये लंबी लिस्ट है। तो राइटर कहते हैं इतनी सारी चीजें तो आपने छोड़ ही दी, जैसे टेलीकॉम का एग्जांपल ले लीजिए, जो मैन्युफैक्चरर और सर्विस प्रोवाइडर हैं, कंज्यूमर हैं, क्यों नहीं वो आपस में एक दूसरे से बात करके इश्यूज को रिजोल्व कर लें। तो आप इतना सारा चीजें छोड़ो मत प्लीज। अब लास्ट में राइटर अपने कंक्लूडिंग रिमार्क्स देते हैं। राइटर कहते हैं हम सब मिलके क्यों ना Mediation बिल को अच्छा बना दें, अभी सरकार ने हमसे कमेंट्स मांगे हैं, क्यों ना सभी स्टेक होल्डर्स एक साथ आए एक अच्छा Mediation संबंधित एक्ट बनाने के लिए, क्यों ना मीडिएटर, लॉयर्स, जजेस अपना दिमाग लगाएं और एक अच्छा कमेंट, अच्छे सजेशंस दें सरकार को, और सरकार भी उन सजेशंस को ले बिल में सुधार लाने के लिए। कुल मिलाकर राइटर बोलते हैं हमें देखो एक अच्छा एक्ट बनाना है Mediation संबंधित, और इसके लिए और डिस्कशन की आवश्यकता है तो वो होने दो। जल्दबाजी में पार्लियामेंट में ये Mediation संबंधित बिल आप ना पास करो, और एक अच्छा एक्ट हमें बनाना है, यही उनकी सोच है। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया Mediation संबंधित।
ये थी हमारी आज की डिस्कशन। फिलहाल इस डिस्कशन में इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.